अब की बार 400 पार, ये नारा पीएम नरेंद्र मोदी ने देश की संसद में दिया था, लेकिन जनता ने 400 तो दूर 250 पर भी नहीं जाने दिया और bjp को सबसे बड़ा झटका लगा था UP में, क्योंकि bjp की तरफ से UP की 80 सीटों पर जीत का दावा किया जा रहा था, लेकिन जब चुनाव परिणाम सामने आए तो सबसे बड़ी हार UP से उसे मिली। इसके बाद से bjp के अंदर मंथन चल रहा है कि हार का जिम्मेदार आखिर कौन है। चर्चा इस बात की शुरू हो गई है कि हाईकमान ने हार के लिए योगी आदित्यनाथ को जिम्मेदार माना है और हाईकमान के इशारे पर केशव मौर्य ने बागी तेवर अपना लिए हैं। संगठन की तरफ से भी योगी पर दबाव बनाया जाने लगा है, तो दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ भी विधायकों के साथ बैठक में जुट गए हैं और इस बात की चर्चा शुरू हो गई है कि योगी आदित्यनाथ की कुर्सी बचेगी या फिर जाएगी। वैसे सवाल सिर्फ योगी का ही नहीं है, दूसरे राज्य जहां bjp की सरकार है और चुनाव में उसे हार मिली है, वहां पर भी सीएम को लेकर सवाल उठ रहे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा चर्चा इस समय योगी को लेकर हो रही है और इस चर्चा के पीछे सबसे बड़ा कारण UP bjp में इस समय चल रहे तकरार को भी माना जा रहा है। UP में पार्टी बिखरती दिख रही है। इन सब के बीच एक सर्वे सामने आया है जिसमें UP के सीएम की कुर्सी को लेकर लोगों से सवाल किए गए कि क्या योगी के खिलाफ bjp हाईकमान एक्शन ले रहा है। आज इसी मुद्दे पर हम अपनी स्पेशल रिपोर्ट में करेंगे बात। UP bjp में जबरदस्त टकराव चल रहा है, नेताओं के बीच तल्खियां सामने आ रही हैं। UP के deputy CM Keshav Maurya DGP और पुलिस के बड़े अधिकारियों के साथ बैठक करते हैं, जबकि गृह मंत्रालय CM Yogi के पास है। केशव मौर्य बैठक का फोटो ट्वीट भी करते हैं, लेकिन CM Yogi का कहीं नाम नहीं होता है। सीएम और डिप्टी सीएम के बीच चल रही तल्खियों के बीच सी वोटर्स का सर्वे सामने आया और इस सर्वे में bjp हाईकमान से लेकर योगी आदित्यनाथ पर सभी पर सवाल उठाए गए हैं। UP में bjp को मिली हार को लेकर लोगों से सवाल किए गए कि आखिर हार का जिम्मेदार कौन है, और जो जवाब मिले उसमें 22.2% लोग ऐसा मानते हैं कि लोकसभा चुनाव में bjp के खराब प्रदर्शन की वजह गलत उम्मीदवारों को टिकट देना है। वैसे ये बात तो चुनाव परिणाम सामने आने के बाद से ही UP bjp के नेता खुलेआम कहने लगे थे कि गलत टिकट वितरण हार का सबसे बड़ा कारण था। हार के कारणों को लेकर जो सवाल किए गए उसमें हार का जो कारण बताया गया उसमें सी वोटर के अनुसार अति आत्मविश्वास 20.6%, जमीनी हकीकत की जानकारी नहीं 14.4%।
गलत उम्मीदवार बाईस दशमलव दो प्रतिशत, पार्टी कार्यकर्ताओं में असंतोष छह दशमलव आठ प्रतिशत, हिंदुत्व राग छह दशमलव शून्य प्रतिशत। इसके बाद दूसरा सवाल था कि आखिर हार का जिम्मेदार कौन है, तो उसके जवाब में राज्य के नेता अट्ठाईस दशमलव तीन प्रतिशत, केंद्रीय नेतृत्व इक्कीस दशमलव नौ प्रतिशत, जबकि पार्टी संगठन अठारह दशमलव आठ प्रतिशत। यानी जनता ने राज्य, केंद्र और पार्टी संगठन सभी को जिम्मेदार माना है। तो वहीं अगला सवाल था कि bjp को UP में सबसे ज्यादा नुकसान इस चुनाव में किससे हुआ? जवाब में संविधान बदलने का आरोप बाईस दशमलव दो प्रतिशत, बेरोजगारी और महंगाई उनचास दशमलव तीन प्रतिशत, नेताओं और संगठन में राज की कमी दस दशमलव शून्य प्रतिशत, सरकार के प्रति नाराजगी चार दशमलव नौ प्रतिशत। इस बार के चुनाव में bjp अयोध्या सीट भी हार गई, जबकि UP में bjp अयोध्या में बने राम मंदिर के नाम पर ही चुनाव जीतने की कोशिश में जुटी हुई थी। ऐसे में सवाल पूछा गया कि अयोध्या में हार की वजह क्या रही? जवाब में ओबीसी दलितों में नाराजगी अट्ठाईस दशमलव एक प्रतिशत, अखिलेश का पीडीए चौबीस दशमलव एक प्रतिशत, स्थानीय स्तर पर नाराजगी पच्चीस दशमलव छह प्रतिशत, सरकार के प्रति नाराजगी तेरह दशमलव आठ प्रतिशत। ऐसे में अब तक के सर्वे से ये सामने आया है कि bjp उन मुद्दों पर हारी है जिन मुद्दों को विपक्ष ने जनता के बीच सुगमता से रखा, उन्हें विश्वास दिलाया कि अगर उनकी सरकार आई तो वो उन सभी जमीनी मुद्दों पर काम करेगी जिन पर अभी तक 10 साल राज कर रही सरकार ने नहीं किया है। ऐसे में जब सी वोटर से पूछा गया कि क्या bjp UP से CM Yogi को हटाने की तैयारी में है, तो सर्वे में बयालीस प्रतिशत लोगों ने हाँ कहा, जबकि बीस दशमलव दो प्रतिशत ने नहीं और अट्ठाईस दशमलव छह प्रतिशत ने कहा चर्चा हो रही है। तो वहीं जब सी वोटर से बात की गई कि आखिर क्यों योगी को हटाने की तैयारी है, तो जवाब में पच्चीस दशमलव पाँच प्रतिशत लोगों ने माना कि पार्टी का एक तबका योगी से नाराज है, जबकि आठ दशमलव शून्य प्रतिशत लोग मानते हैं कि गठबंधन सहयोगियों का बढ़ता दबाव, जबकि ग्यारह दशमलव छह प्रतिशत योगी को नहीं हटाने की बात कह रहे हैं। सामने आए सर्वे में जहां ये बात निकलकर सामने आई कि खराब रणनीति, चुनाव में सही मुद्दों पर ध्यान न देना, ओबीसी वोटर्स के खिलाफ संविधान, आरक्षण खत्म करने जैसे नारों ने bjp को भारी नुकसान पहुंचाया और अब CM Yogi के लिए यही ओबीसी वर्ग के नेता CM Yogi के खिलाफ हो गए हैं और छत्तीस दशमलव आठ प्रतिशत नेता CM Yogi को हटाना चाहते हैं, जबकि पच्चीस दशमलव तीन प्रतिशत नहीं और तेरह दशमलव आठ प्रतिशत नेताओं का मानना है कि सिर्फ बढ़ावा दे रहे हैं, जबकि नौ दशमलव शून्य प्रतिशत का कहना है कि ऐसा कुछ नहीं हो रहा।
CM Yogi से ओबीसी की नाराजगी अब किसी से छुपी नहीं है। सबसे पहले जहां एनडीए की सहयोगी पार्टी अपना दल एस की अध्यक्ष अनुप्रिया पटेल ने CM Yogi को पत्र लिखकर UP में भर्तियों में ओबीसी आरक्षण की बात कर अनुप्रिया ने जाति जनगणना कराने पर जोर दिया और ये बात भी कही कि आरक्षण के मुद्दे पर ध्यान न देने की वजह से UP में bjp को हार का सामना करना पड़ा है। और यही नेता नहीं बल्कि निषाद पार्टी के प्रमुख संजय निषाद ने तो ये तक कह दिया कि बिना ओबीसी के bjp UP में जीत नहीं सकती है और इन्हें हवा देने का काम किया UP के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने। मौर्य ने भी CM Yogi को पत्र लिखकर UP सरकार के नियुक्ति और कार्मिक विभागों में आउटसोर्सिंग और संविदा कर्मचारियों की संख्या और उनमें आरक्षण का पालन किए जाने से जुड़ी जानकारी मांगी। और ज्यादा दूर ना जाएं तो UP में चल रहे मानसून सत्र में योगी के तीन बिलों पर विधायकों ने मंजूरी ना देकर योगी के खिलाफ बगावती सुर अपना लिए। तो वहीं योगी ने भी सदन में ये साफ कह दिया कि मैं किसी की नौकरी नहीं करने आया हूं। साफ है, एक तरफ UP में bjp और सहयोगी दलों ने योगी के खिलाफ बगावती तेवर अपना लिए हैं, तो वहीं योगी भी अपने तेवर ठंडे करने को तैयार नहीं हैं। वैसे UP में bjp नेताओं और CM Yogi के बीच तनातनी के ये संकेत दिए हैं कि आने वाले समय में UP में बड़ा फेरबदल होने वाला है। लेकिन अगर बात इन सी वोटर्स की करें तो इसमें एक बात तो साफ नजर आ रही है कि PM modi के दिए बयान संविधान को बदल देंगे, मछली मंगलसूत्र छीन लेंगे, आरक्षण को खत्म कर देंगे, बिना चर्चा के ऐसे उम्मीदवारों को खड़ा कर देना जिनका कभी नाम उम्मीदवारी की रेस में था ही नहीं, और लोकसभा चुनाव में आए परिणामों में विफलता का ठीकरा केवल CM Yogi पर फोड़ देना कहां तक सही है, क्योंकि ये सारे बयान तो PM modi ने दिए थे और ये चुनाव लोकसभा के लिए थे, ना कि विधानसभा के लिए। तो हार की जिम्मेदारी CM Yogi पर फोड़ना अपनी ही पार्टी पर सवाल खड़े करता है कि अगर चुनाव जीतते हैं तो PM modi के चेहरे के बदौलत और अगर हारते हैं तो उसका जिम्मेदार कोई और होगा। आपको क्या लगता है, UP की हार का आखिर जिम्मेदार कौन है, CM Yogi या फिर PM modi?